प्यारे बच्चों, एक दफ़ा का जिक्र है, एक गांव था। सारे गांव वाले आपस में मिलजुल कर रहते थे। गांव के सारे मर्द मिलजुल कर काम करते। सारे मर्द सुबह सवेरे जंगल की तरफ निकल पड़ते और जंगल में जाकर लकड़ियाँ काटते और उन लकड़ियों को एक गाड़ी में लाद देते और उन्हें बाज़ार जाकर बेच देते। गांव के करीब ही एक जंगल था। जंगल का कोई जानवर भी गांव वालों को नुकसान नहीं पहुंचाता था। वो सब हंसी खुशी ज़िंदगी बसर कर रहे थे कि अचानक उन पर एक बहुत बड़ी आफत आ गई। जंगल में कहीं से एक शेर घुस आया। वो बहुत खूंखार था। जो भी मर्द उसे जंगल में नज़र आता, वो उसे चीर फाड़ कर खा जाता। सारे गांव वालों पर दहशत फैल गई। शेर के खौफ से कोई भी गांव वाला जंगल में लकड़ियां काटने ना जाता। सारे गांव वालों पर कहत पड़ गया। उनके पास कुछ भी खाने को ना था। सब बहुत परेशान थे। उसी गांव में एक बढ़ई रहता था। उसने जब गांव वालों को परेशान देखा तो उसने सोचा कि मुझे कुछ करना चाहिए। उसने गांव वालों से कहा कि तुम लोग परेशान ना हो, मैं कुछ करता हूँ। बढ़ई ने जंगल से लकड़ियाँ काटी और एक पिंजरा तैयार करने लगा। जैसे ही उसने पिंजरा बना लिया, उसे शेर आता दिखाई दिया। उसने कहा, बादशाह सलामत, मैंने आपके लिए घर तैयार किया है। शेर बढ़ई से कहने लगा, मुझे तो ये घर छोटा लग रहा है। बढ़ई ने कहा, नहीं बादशाह सलामत, ये आपके साइज़ के मुताबिक है, आप इसमें पूरे आ जाएंगे। आप अंदर आकर तो देखें। जैसे ही शेर अंदर आया, बढ़ई ने पिंजरा बंद कर दिया और शेर को कैद कर लिया। सब गांव वाले बहुत खुश थे कि बढ़ई की अक्लमंदी की वजह से उन सब की शेर से जान छूट गई और वो सब आज़ाद हो गए और अब वो दोबारा अपना कारोबार शुरू कर सकते थे। और गांव वालों ने शेर को सर्कस वालों के पास बेच दिया।